हेलो फ्रेंड, गुड इवनिंग, कैसे हो आप सभी। तो आज के इस लाइव सेशन हम देखने वाले हैं फोर्टी क्वेश्चंस होंगे आपके General Awareness के, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाले हैं इस लाइव सेशन में। तो लास्ट तक आप सभी को जुड़ना है। एक मिनट के बाद हम लाइव सेशन की अपनी शुरुआत करते हैं, जब तक नोटिफिकेशन पहुंचता है और सभी लोग जुड़ते हैं, ठीक है। तो एक मिनट के बाद क्लास की शुरुआत हम कर रहे हैं यहाँ पर। एंड DRDO, MTS और दिल्ली पुलिस एसएससी सभी एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट रहेंगे ये सभी क्वेश्चंस आपके, तो सभी लोग जुड़ जाइए। एक मिनट के बाद हम क्लास की शुरुआत करेंगे, जब तक नोटिफिकेशन पहुँचता है सभी के पास और सभी लोग जुड़ते हैं। और बात करते हैं Knowledge 365 के बारे में, तो यहाँ पर आपको ओवरऑल General Awareness पढ़ने को मिलने वाली है डेली। सब्सक्राइब करके जरूर रखें। डेली Current Affairs, Static GK, Modern History and Culture सारी क्लासेस आपको मिल रही होंगी। Very good evening all of you, सभी का स्वागत है अभी क्लास में। एंड हमारे अन्य चैनल आप इनको भी सब्सक्राइब करके सपोर्ट कर सकते हो। Math in ten, defence exam in ten, reasoning in ten, यहाँ पर आपको दस दस मिनट के शॉर्ट्स वीडियो प्राप्त होंगे, ठीक है। चलिए, very good evening all of you, सभी का स्वागत है अभी क्लास में। एंड अनअकैडमी के बारे में बात कर लेते हैं, तो भाई यहाँ पर आपको Subscription अगर अनअकैडमी पर लेते हो आप तो काफ़ी सारे बेनिफिट आपको मिलने वाले हैं। कई सारे एजुकेटर से आप पढ़ सकते हो एक ही Subscription लेने के बाद। And daily live classes, live test and quizzes सारी चीज़ें आपको मिलने वाली हैं, कंप्लीट कोर्सेज मिलने वाले हैं। तो किस तरीके से लेना है, लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना है अनअकैडमी का, उसके बाद आपको गेट Subscription पर जाना है। ट्वेल्व या ट्वेंटी फोर जितने मंथ का आप Subscription लेना चाहते हो, इतने में आप तैयारी करना चाहते हो तो उतने मंथ का आप ले सकते हो यहाँ पर Subscription, ठीक है। उसके बाद आप क्या करोगे, यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करोगे और पेमेंट का प्रोसेस करने के बाद आपको रेफरल कोड में क्या डालना है, at the rate Study Parivar code use करना है। इससे आपको क्या मिलेगा, टेन परसेंट का ऑफ मिल जाएगा। चलिए, सभी का स्वागत है, very good evening all of you, सभी का स्वागत है भाई जितने भी लोग यहाँ पर जुड़ चुके हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। चलिए, Suresh ji, Tisha Batham and Lucky ji, Abhishek Singh, Khushboo Kumari and Ranu Thakur, Shriya Ram Yadav, चलिए तपस साहू, चंदा जी, सभी का स्वागत है क्लास में। आंसर देंगे पहले क्वेश्चन का सभी लोग। फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर मुझे सभी लोग देंगे। पहले क्वेश्चन का हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा, सभी लोग आंसर देंगे। पहले क्वेश्चन का राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा। Very good evening all of you. The river of smoke पुस्तक के लेखक आपसे पूछे गए हैं फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर। द रिवर ऑफ स्मोक पुस्तक के लेखक आपको बताना है यहाँ पर, सभी लोग बताएंगे, ठीक है। उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। चलिए Anand ji, very good evening, answer दीजिए फर्स्ट क्वेश्चन का। द रिवर ऑफ स्मोक पुस्तक के लेखक कौन है, जल्दी से कमेंट में लिखेंगे आप लोग। पहले क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या हो जाएगा। तो भाई दो हज़ार ग्यारह की ये पुस्तक है, कब की, वर्ष दो हज़ार ग्यारह की ये पुस्तक है, दो हज़ार ग्यारह में इसको पब्लिश किया गया था, अमिताभ घोष के द्वारा लिखी गई है, क्योंकि ऑप्शन आपका सी पर दिया गया। अमिताभ घोष के द्वारा लिखी गई पुस्तक है आपकी द रिवर ऑफ स्मोक दो हज़ार ग्यारह की ये पुस्तक है। तो भाई फर्स्ट का आंसर हमारा सी हो जाएगा भाई, ठीक है, सी आंसर हमारे यहाँ पर सी हो जाएगा। जितने भी लोगों ने सी दिया उनका आंसर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और लास्ट में अपना स्कोर भी शेयर करना है आप लोगों को कि फोर्टी में से कितने क्वेश्चन आप सही कर पाते हो। लास्ट में स्कोर शेयर करना है आपको, लगभग कितना सही होते हैं आपके क्वेश्चन। चलिए क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन अंडे देता है और सीधे बच्चों को जन्म नहीं देता है? कौन है इनमें से जो भाई अंडे देने का काम करता है, बच्चे देने का काम नहीं करता? भाई कौन है इनमें से सीधे बच्चों को जन्म नहीं देता?
चलिए जल्दी से बताएंगे आप लोग क्वेश्चन नंबर टू का हमारा सही आंसर क्या होगा। और आंसर आपको इसी तरीके से देना है इसी फॉर्मेट में। देखिए टू का आंसर आपको ए देना है, उसके साथ ए लिखिए, टू का आपको बी देना है, उसके साथ बी लिखिए, सी लिखिए, डी लिखिए। इस तरीके से मुझे भी समझ में आएगा किस क्वेश्चन का आंसर आप दे रही हो। क्वेश्चन नंबर टू में आपसे कहा गया भाई कौन अंडे देता है, सीधे बच्चे नहीं देता, बच्चों को जन्म नहीं देता, अंडे जन्म देता है, तो भाई वो कौन है आपका एकिडना, ठीक है, जो ए ऑप्शन पर दिया गया। याद रखना ये एक मैमल्स है, क्या है ये, एक स्तनधारी है, ये चीज़ हमें याद रखनी है। ये क्या है, एक स्तनधारी है, मेमल्स है। लेकिन मेमल्स का गुण तो आपको पता होगा भाई क्या है कि मेमल्स का गुण होता है कि भाई वो क्या बच्चों को जन्म देते हैं, ना कि अंडों को। लेकिन ये एक अपवाद है आपका एकिडाना। इसके बाद डकबिल्ट प्लेटिपस है आपका, ये क्या है, अपवाद है इसमें जो कि अंडे देने का काम करते हैं स्तनधारी होते हुए। वहीं कंगारू है आपका, वेल है, ये सारे कौन है, स्तनधारी हैं जो कि बच्चे को जन्म देते हैं। ये है एकिडाना। पिक्चर में हम देख सकते हैं ये क्या है, एकिडाना है, और ये क्या करता है, अंडे देने का काम करता है, स्तनधारी की श्रेणी में आपका आता है। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर बढ़ेंगे हम। क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर देंगे सभी लोग। क्वेश्चन पढ़ेंगे पहले, उसके बाद आंसर देंगे। उन्नीस सौ अठारह में किस क्षेत्र में महात्मा गांधी ने कपास मिल श्रमिकों के बीच सत्याग्रह आंदोलन किया था, ये आपको बताना है। सभी लोग आंसर देंगे। और भाई वीडियो को लाइक जितने भी लोगों ने नहीं किया तो फटाफट लाइक के बटन को आप लोग दबाएंगे जल्दी से। अगर आपको क्लास अच्छी लग रही है तो जल्दी से लाइक करेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर आप लोगों को देना है। यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है थ्री में आपसे, थ्री में पूछा गया आपसे कि भाई उन्नीस सौ अठारह में किस क्षेत्र में महात्मा गांधी ने कपास मिल के जो श्रमिक हैं उनके बीच सत्याग्रह आंदोलन किया था। तो सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर, चलिए आदित्य जी कह रहे हैं थ्री का डी, बिल्कुल इसी आंसर हो जाएगा आपका। यहाँ पर डी ऑप्शन जो दिया गया बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। देखिए कई सारे लोग ऑप्शन यहाँ पर सी कह रहे हैं खेड़ा का, हालांकि वो भी आपका उन्नीस सौ अट्ठारह में होता है, लेकिन यहाँ पर किसकी बात की जा रही है, जो कपास मिल के श्रमिक हैं उनकी बात नहीं की जा रही है। तो भाई कौन सा आपका सत्याग्रह था, वो अहमदाबाद में किया था, ठीक है, कौन सा अहमदाबाद में किया था ये सत्याग्रह उन्नीस सौ अठारह में। आपका महात्मा गांधी का पहला सत्याग्रह की बात करें तो भारत में भाई चंपारण में था आपका। एंड उन्नीस सौ अठारह में अहमदाबाद में जो कपास मिल के जो श्रमिक थे उनके बीच सत्याग्रह में आंदोलन में भाग लिया था, भूख हड़ताल की थी वहां पर। क्यों की थी? क्योंकि पचास परसेंट की वृद्धि की मांग कर रहे थे भाई मजदूर जो थे, कपास मिल के श्रमिक जो थे पचास परसेंट वृद्धि की मांग कर रहे थे अपने वेतन में। लेकिन कंपनी क्या कह रही थी भाई, कंपनी कह रही थी हम केवल ट्वेंटी परसेंट जो है बढ़ाएंगे। फिर ओवरऑल का इसका कंक्लूजन क्या निकलता है कि थर्टी फाइव परसेंट जो है जो कपास मिल के श्रमिक थे उनका जो है वेतन बढ़ाया गया था। तो वर्ष उन्नीस सौ अठारह में होता है आपका, ये चीज़ याद रखना है। इसी के साथ हम बात करें उन्नीस सौ अठारह में एक और आंदोलन होता है आपका, गांधी जी का सत्याग्रह होता है, जिसको खेड़ा जिले में होता है, जिसको खेड़ा सत्याग्रह के नाम से हम जानते हैं। लेकिन वो आपका किसानों से रिलेटेड था। यहाँ हमने बात की थी कपास मिल की बात की थी, कपास मिल के श्रमिकों के बीच। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने आंसर देंगे सभी लोग। क्वेश्चन नंबर फोर का हमारा सही आंसर क्या होगा, जल्दी से उत्तर देंगे सभी लोग जितने भी लोग जुड़े हुए हैं। चलिए Veeru Dhakad ji very good evening, answer दें क्वेश्चन नंबर फोर का हमारा सही आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर में क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से भाई कौन सा विकल्प स्टार के रंग का संकेत देता है। जो आपका सितारे तारे जो होते हैं भाई उनके रंगों का संकेत कौन देता है, ये पूछा जा रहा है यहाँ पर।
ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर देंगे जो क्वेश्चन में पूछा गया है भाई। सही उत्तर हमारा क्या हो जाएगा? चलिए आंसर क्या आ रहा है आप लोगों का? फोर का आंसर क्या आ रहा है? सी आंसर आ रहा है यहाँ पर। चलिए it's my deep Lucky ji and Roshan Haldar, Nitin, सभी का आंसर क्या आ रहा है यहाँ पर? सी आ रहा है भाई, तो बिल्कुल ही सी आंसर हो जाएगा। टेम्परेचर क्या काम है भाई? तो ताप, तापमान इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तारा जो, तारे के जो रंग होते हैं भाई, तारे के जो रंग होते हैं अलग अलग रंग होते हैं, तो निर्धारित कौन करता है हमें? हम, हम यहाँ से देखते हैं आसमान में तो क्या दिखता है हमें? एक जैसे कलर के दिखते हैं भाई सारे, लेकिन इनके सबके कलर अलग अलग होते हैं और ये तापमान इनका निर्धारित करता है, ठीक है। तापमान इनकी टेम्परेचर जो है, इनके टेम्परेचर के अकॉर्डिंग इनका जो तापमान होता है और उम्र भी बताई जा सकती है इनके टेम्परेचर के अकॉर्डिंग। जो ओ कक्षा के सितारे होते हैं, जो ओ कक्षा के सितारे होंगे आपके, ओ एम कक्षा होती है इनमें, तो भाई ओ कक्षा के सितारे होंगे वो नीले रंग के होंगे और सबसे ज़्यादा गर्म होंगे, ठीक है। और एम कक्षा वाले जो सितारे होंगे वो ठंडे होते हैं, जो कि लाल रंग के होते हैं। लाल रंग वाले ठंडे होते हैं, नीले रंग वाले आपके जो है ज़्यादा गर्म होते हैं। चलिए हल्के लाल दिखते हैं वो। क्वेश्चन नंबर आपका फाइव है, यहाँ पर इसका आंसर आपको देना है। फाइव का उत्तर देंगे सभी लोग। अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था, सिपाही विद्रोह का नाम इसको दिया गया था, भारत का पहला स्वतंत्रता जो है आंदोलन। तो इसकी बात की जा रही है आपसे, निम्न में से किसने फैजाबाद का नेतृत्व किया था? क्वेश्चन नंबर फाइव में ये पूछा जा रहा है भाई, फैजाबाद का नेतृत्व किसने किया था? जल्दी से आंसर बताएंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव का हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? सभी लोग आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान फैजाबाद का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? देखिए जब एक आपका आंदोलन होता है तो अलग अलग जगह से अलग अलग व्यक्तियों के द्वारा नेतृत्व किया गया था इसमें, ठीक है। और तो पूछा गया है फैजाबाद का, तो राइट आंसर हमारे यहाँ पर क्या हो जाएगा? जो ऑप्शन आपका बी दिया गया भाई बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। जितने भी लोग बी दे रहे हैं यहाँ पर उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। मौलवी अहमदुल्ला जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, इन्होंने फैजाबाद से नेतृत्व किया था। वही क्वेश्चन बनता है एग्जाम में कि भाई कुंवर सिंह जी ने कहाँ से जो है नेतृत्व किया था, ये क्वेश्चन बनता है। तो इन्होंने कहाँ से किया था भाई? बिहार के जो है आरा से इन्होंने नेतृत्व किया था। अलग अलग जगह से अलग अलग व्यक्तियों ने जो नेतृत्व किया था वहाँ से क्वेश्चन बनता है। वहीं बेगम हजरत महल के बारे में बात करें हम तो लखनऊ से उन्होंने किया था, ठीक है। और कुंवर जो है सिंह का आप याद रखें, कुंवर सिंह का क्वेश्चन बनता है एग्जाम में, तो बिहार के आरा से उन्होंने नेतृत्व किया था। क्वेश्चन नंबर सिक्स आप लोगों के सामने, फटाफट आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स का हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर सिक्स से काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, Static GK का आपसे कहा जा रहा है दिगंबर जैन संप्रदाय का पवित्र मंदिर सोनागिरी जो है मंदिर किस राज्य में स्थित है? चार ऑप्शन आपके सामने। सोनागिरी टेम्पल जो है जैन धर्म से संबंधित है, पहले तो आपको याद रखनी है। और भाई कहाँ स्थित है ये पूछा गया, झारखंड, मध्य प्रदेश, राजस्थान या कर्नाटका। चलिए क्या हो जाएगा राइट आंसर? चलिए क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर सिक्स है, सिक्स का हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई? सिक्स का उत्तर आप लोगों को देना है भाई। सिक्स में क्या पूछा जा रहा है आपसे कि ये सोनागिरी के टेम्पल है, अभी पिक्चर में हम देखेंगे किस तरीके के टेम्पल है, ये काफी ज्यादा टेम्पल यहाँ पर बनता है क्वेश्चन एग्जाम में। चलिए आंसर क्या आ रहा है आप लोगों का यहाँ पर बी आ रहा है कई सारे लोगों का। तो देखिए यहाँ पर हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा हमारा मध्य प्रदेश है, ठीक है। मध्य प्रदेश इसका राइट आंसर हो जाएगा। मध्य प्रदेश का जो दतिया है आपका, का क्या दतिया जो डिस्ट्रिक्ट है मध्य प्रदेश का सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट है आपका दतिया, वहां पर आपके हैं ये लगभग एक सौ तीन मंदिर हैं ये। तो इसलिए क्वेश्चन बनता है एग्जाम में, इस क्षेत्र में पूरे में फैले हुए इस तरीके से, एक यहाँ यहाँ एक यहाँ, इस तरीके से मंदिर है ये। सोनगिरी जो है पहाड़ी कहते हैं इसको, तो दतिया में है, ठीक है। मध्य प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट जो है दतिया में लगभग एक सौ तीन मंदिर यहाँ पर जैन धर्म से संबंधित हैं, ये चीज़ आपको याद रखनी है। चलिए।
अगला क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर सेवन। अमीर खुसरो किसका शिष्य था ये पूछा गया। फटाफट उत्तर देंगे क्वेश्चन नंबर सेवन का सभी लोग। अमीर खुसरो की बात की जा रही है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन, अमीर खुसरो की बात की जा रही है भाई, इनके जो किसका शिष्य था ये पूछा जा रहा है। और कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है भाई किसने सात सुल्तानों का समय देखा है, तो भाई अमीर खुसरो, ठीक है, ऑप्शन में मिलता है आपको रखा हुआ। क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर? फटाफट उत्तर दीजिए भाई क्वेश्चन नंबर सेवन का। राइट आंसर हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा भाई, ठीक है, डी नहीं होगा इसका आंसर, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। निजामुद्दीन औलिया इसका हमारा राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। निजामुद्दीन औलिया का जो शिष्य था कौन? अमीर खुसरो, ठीक है। इसके बारे में इतना आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। अमीर खुसरो के जो है एक कवि था, संगीतज्ञ था आपका ये अमीर खुसरो। इसने जो है सात सुल्तानों का समय देखा है, बलबन, मोहम्मद कैकुबाद, जलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, मुबारक जो है शाह खिलजी, इसके अलावा गयासुद्दीन तुगलक, ये सारे जो है सात सुल्तानों का इसने समय देखा है। तो पूछा जाता है एग्जाम में क्वेश्चन कि सात जो है सुल्तानों का शासन किसने देखा है, तो अमीर खुसरो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम, अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने, फटाफट उत्तर देंगे आप लोग। क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर हमारा क्या होगा? दीवारों और चट्टानों की सतहों जैसी जो छतों और किनारों पर बनाए गए जो चित्र होते हैं भाई वो क्या कहलाते हैं? ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर देना सभी को। क्वेश्चन नंबर एट आप लोगों के सामने है, पूछा जा रहा है दीवारों और जो चट्टानों हैं उन पर जो चित्र बनाए जाते हैं भाई उनको क्या कहते हैं हम, उस कलाकारी को क्या कहा जाता है? जल्दी से आंसर बताएंगे सभी लोग। क्वेश्चन नंबर एट आप लोगों के सामने, फटाफट उत्तर देंगे। क्वेश्चन नंबर एट का हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? तो देखिए क्वेश्चन नंबर एट में आपसे क्या पूछा गया है, दीवारों और जो है चट्टानों पर जो आपके चित्र होते हैं उनको क्या कहलाते हैं, तो ये म्यूरल कहलाते हैं वो, ठीक है। भित्ति चित्रकला हिंदी में कहेंगे, म्यूरल हम कहते हैं इंग्लिश में, ठीक है। भित्ति चित्रकला इसको कहा जाता है। ये चीज़ आप क्या रखनी, क्या कहते हैं, भित्ति चित्रकला कहते हैं। तो ऑप्शन हमारा बी सही हो जाएगा यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एट का। पिक्चर के थ्रू हम देख सकते हैं अजंता की कैप जो है वहाँ की आपको देख सकते हैं इस तरीके के जो चित्र बने हुए हैं, तो भित्ति चित्रकला इसको कहते हैं। काफ़ी पुरानी चित्रकला है आपकी ये, प्राग ऐतिहासिक युग की जो है आपकी कला है। पहले क्या होता था, मिट्टी के जो बर्तन बनाए जाते थे, उसके बाद जो है जैसे जैसे जो है मानव जो है डेवलप हुआ उसका जो है दिमाग थोड़ा सा, तो फिर क्या किया गया यहाँ पर कि जो मिट्टी का ही प्रयोग कर कर दीवारों पर इस तरीके के चित्र बनाए जो आज तक हम उनको देख सकते हैं, ठीक है। चलिए तो क्या कहते हैं उसको, म्यूरल या हम कहें भित्ति चित्रकला कहते हैं। चलिए Shadab ji very good evening and जय हिंद। आंसर दिए क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर हमारा क्या हुआ। क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने है भाई, कौन सा देश है जिसने सैनिटरी उत्पादों को जो है मुक्त बनाने वाला दुनिया का पहला जो है राष्ट्र बन गया है, ये आपसे पूछा गया भाई। क्वेश्चन नंबर आपका नाइन यहाँ पर दिया गया है। Which of the following has become the first nation in the world to make sanitary product free. Sanitary जो प्रोडक्ट होते हैं उनको वुमेन के लिए फ्री कर दिया है। कौन सी कंट्री है पहली कंट्री ऐसी बनी है, ये आपको बताना है। फिनलैंड, स्कॉटलैंड, डेनमार्क या स्वीडन। फटाफट आंसर देंगे क्वेश्चन नंबर नाइन का सभी लोग। क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर हमारा क्या होगा? नाइन का हमारा राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा भाई, देखिए इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा स्कॉटलैंड। अच्छा, स्कॉटलैंड की कैपिटल क्या है, अगर आपको पता है तो जल्दी से कमेंट में मुझे बताएंगे कि भाई स्कॉटलैंड की राजधानी क्या है। जल्दी से आप लोग बताएंगे स्कॉटलैंड की राजधानी क्या है।
ठीक है, स्कॉटलैंड इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा स्कॉटलैंड, जो कि ऑप्शन बी पर आपका दिया गया है। बात करते हैं इस क्वेश्चन के बारे में, कैपिटल क्या है यहाँ की, एडिनबर्ग है। तो भाई ये स्कॉटलैंड है, इसकी पार्लियामेंट के द्वारा अप्रूव किया गया है एक आपका ऐसा कि Scotland parliament approve to make sanitary product freely available to all women. ठीक है, तो ये फ्री कर दिया गया, सैनिटरी जो प्रोडक्ट होते हैं, सैनिटरी जो पैड होते हैं आपके, वो फ्री कर दिए गए वुमेन के लिए। तो पहली ऐसी कंट्री बनी है स्कॉटलैंड। ठीक है, एडिनबर्ग यहाँ की कैपिटल है और पाउंड स्टर्लिंग यहाँ की करेंसी है। जी हाँ, एडिनबर्ग यहाँ की जो है आपकी कैपिटल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम। क्वेश्चन नंबर टेन आप लोगों के सामने, इसका उत्तर देंगे सभी लोग। क्वेश्चन नंबर टेन का हमारा सही उत्तर क्या हो जाएगा? एक मात्रा या रूप क्या है जिसमें दो स्वतंत्र गुण होते हैं, परिमाण और दिशा कहा जाता है। तो भाई परिमाण और दिशा पाए जाते हैं, भाई वो क्या है आपको ये बताना है। क्वेश्चन थोड़ा इसी तरीके से पूछा जाता है, लेकिन सिंपल भाषा में हम कहें तो ये पूछा जा रहा है परिमाण और दिशा दोनों मौजूद होते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, ये आपको बताना है। चलिए, अदिश राशि या माप, सदिश यानी कि वेक्टर, मानक इकाई, स्टैंडर्ड यूनिट क्या कहते हैं, जल्दी से आंसर बताएंगे आप लोग। क्वेश्चन नंबर टेन आप लोगों के सामने है, सही उत्तर हमारा क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टेन का? तो देखिए यहाँ पर हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, परिमाण और आपका दिशा दोनों होते हैं तो उसको कहते हैं वेक्टर, यानी कि हम कहें सदिश राशि उसको कहा जाता है। ठीक है, क्या कहा जाता है, सदिश राशि उसको कहा जाता है। लेकिन केवल केवल परिमाण हो, दिशा उसमें ना दी गई हो आपकी, ठीक है, दिशा उसमें ना दी गई हो, डायरेक्शन ना दिया गया हो, तो वो होता है आपका अदिश राशि होती है। ठीक है, प्रमुख उदाहरण है आपके बल, वेग, त्वरण, विस्थापन, संवेग, गति, ये सारे क्या है आपके इसके एग्जाम्पल हैं। ठीक है, विस्थापन होगा, ठीक है, और ये सारी चीज़ें आपकी दी गई हैं। केवल परमाणु होता है वो सब इसमें आएंगे आपकी गति, आयतन, द्रव्यमान, तापमान, ये सारे, ठीक है, यहाँ पर आएंगे। चलिए ये होंगे सारे अदिश राशि होंगी, वो सारी आपकी सदिश राशि होंगी। जी हाँ, जितने भी लोगों ने आंसर दिया यहाँ पर सदिश बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा उनका। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम। क्वेश्चन नंबर इलेवन आपके सामने है, निम्नलिखित में से किसने स्वतंत्र भारत का पहला केंद्रीय बजट प्रस्तुत किया था? ये बजट की बातें की जा रही है क्वेश्चन में आपसे कि स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसके द्वारा पेश किया गया था। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन आपके सामने है, इलेवन का राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? स्वतंत्र भारत का पहला केंद्रीय बजट प्रस्तुत किया गया था, किसके द्वारा किया गया था? फटाफट आंसर देंगे आप लोग, सभी लोग आंसर देंगे। अगर डायरेक्ट आपसे पूछा जाए कि भारत का पहला जो है बजट कब पेश किया गया था, तो वो किया गया था अठारह सौ साठ के अंतर्गत आपका। चलिए यहाँ पर आपसे कुछ और पूछा गया है, साठ के दशक में किया गया था पहली बार। चलिए तो क्वेश्चन नंबर आपका इलेवन है, यहाँ पूछा गया स्वतंत्र भारत का यानी कि इंडिपेंडेंट India का फर्स्ट जो बजट किसके द्वारा पेश किया गया था। आंसर आ रहा है कई सारे लोगों का यहाँ पर डी आ रहा है, बिल्कुल इसी आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन जो डी पर दिया गया है, आर के शनमुखम चेट्टी, इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इनके द्वारा जो है बजट पेश किया गया था आपका छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। वहीं हम बात करें भारत का पहला बजट पेश किया गया था अठारह सौ साठ में, ठीक है, जब उस समय वित्त मंत्री कौन था उस समय का, जेम्स विल्सन। तो पूछा जाता है एग्जाम में क्वेश्चन भारत का पहला बजट, अगर डायरेक्ट इस तरीके से पूछा जाए भारत का पहला बजट अठारह सौ साठ में किसके द्वारा पेश किया गया, तो जेम्स विल्सन वो व्यक्ति थे जिन्होंने भारत का पहला बजट पेश किया था अठारह सौ साठ में। वहीं हम बात करें जॉन मथाई वो व्यक्ति रहे थे जिन्होंने गणतंत्र भारत का पहला बजट पेश किया था अट्ठाईस फरवरी उन्नीस सौ पचास को। तो दो चीजें यहाँ से निकल कर आती हैं इस क्वेश्चन से, तीन है वैसे तो।
पहला तो आपको पता ही है भाई क्या आंसर हो जाएगा, 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वतंत्र भारत का पहला जो है बजट पेश किया गया था चेट्टी जी के द्वारा। वहीं हम बात करें भारत का पहला बजट अठारह सौ साठ में जेम्स विल्सन के द्वारा और जॉन मथाई के द्वारा गणतंत्र भारत का पहला बजट 28 फरवरी 1950 को पेश किया गया था। ठीक है, बजट पेश करने वाली पहली महिला की बात करें तो भाई इंदिरा गांधी हैं। एंड संविधान के कौन से अनुच्छेद में दिया गया आपका 112 में दिया गया है। अच्छा, एक क्वेश्चन के बारे में हमने डिस्कस किया था कि बजट को पहली बार हिंदी में पेश कब किया गया था। मैंने आपको बताया था कि बजट को पहली बार हिंदी में कब पेश किया गया था, तो क्या होगा हमारा राइट आंसर? पहली बार ऐसा हुआ था कि हिंदी में भी जो है बजट को लाया गया था। क्या हो जाएगा राइट आंसर, किस वर्ष ऐसा हुआ था? देखिए मैंने आपको बताया था कितना, 1955 और 50 इस तरीके से लिख रहा था, तो हमारा आंसर हो जाएगा 1955 में पहली बार बजट को हिंदी में भी पेश किया गया। उसके बाद से हिंदी इंग्लिश दोनों में प्रस्तुत होते आ रहा है, किसी भी भाषा में वित्त मंत्री उसको पढ़ सकते हैं, ये कोई जो है इशू नहीं है। लेकिन हिंदी में भाषा भाषा में पहली बार कब हुआ था? 1955 में। चलिए क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 12, इसका उत्तर देंगे सभी लोग। 12 का हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्टेथोस्कोप की बातें की जा रही क्वेश्चन में, भाई इसका आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? वो इन्वेंटेड स्टेथोस्कोप। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, जल्दी से आंसर देंगे। Shivam Pandey ji very good evening, answer दीजिए क्वेश्चन नंबर 12 का। चलिए 12 का उत्तर देंगे सभी लोग। 12 का हमारा राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? और वही वीडियो को लाइक करते जाइए सभी लोग, अगर आपको क्लास अच्छी लग रही है तो ठीक है, लाइक के बटन को जरूर दबाएं। पूछा गया आपसे स्टेथोस्कोप का आविष्कार भाई किसके द्वारा किया गया था? चार ऑप्शन आपके सामने हैं, तो सही आंसर हमारे यहाँ पर क्या हो जाएगा? स्टेथोस्कोप का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? तो वो किया गया था भाई रेने लीनेक के द्वारा, जो कि ऑप्शन डी पर हमारा दिया गया। भाई जितने भी लोग डी दे रहे हैं यहाँ पर उनका आंसर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। 1816 में जो है फ्रांस के थे डॉक्टर आपके लीनेक, तो इनके द्वारा जो आविष्कार किया गया था, आविष्कार किस तरीके से हुआ था इनका कि ये काफ़ी शर्मीले स्वभाव के जो थे, जो लीनेक जो थे काफ़ी शर्मीले स्वभाव के थे। तो एक बार एक महिला जो है आती है, तो पहले क्या होता था 1816 से पहले कि चेस्ट पर कान लगाकर डॉक्टर को सुनना पड़ता था भाई उसका हृदय की धड़कन। तो एक महिला आती है, हार्ट रोग, हार्ट की पेशेंट होती है वो, तो महिला आती है जो चेक करवाने, तो काफ़ी शर्मीले जो है किस्म के थे ये डॉक्टर जो लीनेक जो थे। तो इन्होंने किया क्या किया, एक ट्यूब इस तरीके से बनाया उन्होंने, कागज़ को मोड़कर इस तरीके से ट्यूब बनाकर उसका उससे चेक किया। तो यहाँ से वो इंस्पायर होते हैं, इसको स्टेथोस्कोप का आविष्कार यहाँ से उन, उनको इंस्पिरेशन मिलती है, तो इस तरीके से बनाया उन्होंने। ठीक है, तो ऑप्शन डी हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा। चलिए Rajiv ji very good evening, answer दीजिए। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने आ चुका है, क्वेश्चन नंबर 13 का आंसर आप लोगों को देना है। चलिए एक लेख पूछी जा रही है आपसे यहाँ पर, लूणकरणसर झील भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? जल्दी से उत्तर देंगे सभी लोग, क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर? चलिए सभी लोग उत्तर देंगे भाई। क्वेश्चन नंबर 13 आपके सामने है, राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? क्या पूछा जा रहा है आपसे यहाँ पर कि भाई लूणकरण से लूणकरणसर झील भारत के किस राज्य में, ये पूछा जा रहा है भाई। ये लेक भाई किस स्टेट में ये पूछा गया, गुजरात, मध्य प्रदेश, उड़ीसा या राजस्थान? फटाफट आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर थर्टीन, थर्टीन का उत्तर हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर?
चलिए आंसर क्या आ रहा है आप लोगों का यहाँ पर? डी आ रहा है। चलिए थर्टीन का काफी सारे लोग डी कह रहे हैं यहाँ पर, तो बिल्कुल ही सी आंसर हो जाएगा आपका। थर्टीन का डी ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा, ठीक है। राजस्थान इसका राइट आंसर हमारे यहाँ पर हो जाएगा। राजस्थान जो है इस राजस्थान में स्थित है आपकी ये, ठीक है, बीकानेर के पास जो है स्थित है ये। चलिए क्वेश्चन नंबर आपका फोर्टीन आपके सामने है, इसका आंसर आप, आप लोगों को देना है। फोर्टीन में आपसे कहा गया सत्रह सौ छप्पन में अलीवर्दी खान की मृत्यु हो जाती है, उसके बाद बंगाल का नवाब कौन बनता है? चार ऑप्शन आपके सामने है। सत्रह सौ छप्पन में क्या होता है भाई, बंगाल का जो नवाब था आपका अलीवर्दी खान, उसकी मृत्यु हो जाती है, तो भाई इसके बाद बंगाल का नवाब कौन बनता है? तो भाई इसकी डॉटर साइड का जो है ग्रैंड चाइल्डहुड था, ग्रैंड चाइल्ड जो था इसका डॉटर साइड से वो बनता है। एंड राइट आंसर हमारे यहाँ पर क्या हो जाएगा, सिराजुद्दौला, ठीक है। लेकिन इसने भी जो है नवाब बनकर कुछ शांति से रह नहीं पाया ये। उसके बाद सत्रह सौ सत्तावन में क्या हो जाता है आपका युद्ध हो जाता है। सत्रह सौ सत्तावन में कौन सा युद्ध होता है पता होगा आपको। चलिए तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन आपका बी पर दिया गया सिराजुद्दौला, इसका राइट आंसर हमारे यहाँ पर हो जाएगा। अगर हम बात करें इसके बारे में तो सत्रह छप्पन में भी अलीवर्दी खान की मृत्यु हो जाती है, सिराजुद्दौला जो है बंगाल का नवाब बनता है। क्वेश्चन एक बनता है एग्जाम में कि कौन पहला नवाब था बंगाल का, ये क्वेश्चन बनता है एग्जाम में कि बंगाल का पहला नवाब कौन था, तो याद रखना है मुर्शिद कुली खान था। कौन था भाई? मुर्शिद कुली खान बंगाल का पहला नवाब था। और ब्रिटिश प्रभाव के तहत बंगाल का पहला नवाब के रूप में किसने कार्य किया, वो था मीर जाफर। ये दो चीजें यहाँ से क्वेश्चन बनती हैं। चलिए पूजा जी, डेली क्लास होती है शाम को चार बजे का टाइमिंग है आपकी क्लास का, ये कल भी हुई थी, डेली क्लास होती है शाम को चार बजे। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का आंसर देंगे। विख्यात लिंगराज जो टेम्पल है आपका भाई कहाँ पर स्थित है, फटाफट आंसर देंगे कि जो लिंगराज टेम्पल है आपका कहाँ स्थित है, ये पूछा जा रहा है। चलिए क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर फिफ्टीन, राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? फिफ्टीन में पूछा जा रहा है लिंगराज जो टेम्पल है भाई कहाँ पर स्थित है, तो ये उड़ीसा की कैपिटल भुवनेश्वर है भाई, वहाँ पर है, ठीक है। ऑप्शन आपका जो बी दिया गया है इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर हो जाएगा भुवनेश्वर उड़ीसा में है आपका, ठीक है, बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर सिक्सटीन, इसका आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, भारतीय नौसेना ने किस देश में आपदा राहत के लिए ऑपरेशन वनीला जो है शुरू किया, ये आपसे पूछा जाए। जनवरी दो हज़ार बीस की बात है, वही एक चक्रवात आता है इस देश में, उसके लिए भारतीय नौसेना जो है इंडियन नेवी एक ऑपरेशन चलाती है, वहाँ पर खाद्य सामग्री जो दवाइयाँ वगैरह ऐसी जो मदद के लिए। तो कौन से देश है ये पूछा जा रहा है आपसे, किस देश के लिए चलाता है ऑपरेशन वनीला। चलिए सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा, सिक्सटीन का राइट आंसर हमारा हो जाएगा इसका मेडागास्कर, ठीक है। मेडागास्कर में चक्रवात आता है आपका जनवरी के माह में दो हज़ार बीस में, तो भाई उस जब ऑपरेशन वनीला चलाया जाता है भारतीय सेना के द्वारा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, निम्नलिखित में से किस राज्य में पहली बार सुपर फैब लैब का उद्घाटन किया गया था, ये आपसे पूछा जा रहा है भाई।
25 जनवरी 2020 को किया जाता है इसका उद्घाटन वहाँ के सीएम के द्वारा। जल्दी से बताएंगे आप लोग आंसर क्या हो जाएगा हमारा। क्वेश्चन नंबर 17 का राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? पहली बार सुपर फैब लैब का उद्घाटन किया गया तो वो है भारत का राज्य कौन सा? केरल। अच्छा, तो केरल के सीएम ने इसका उद्घाटन किया, तो किसने उद्घाटन किया होगा इसका? केरल के सीएम ने उद्घाटन किया, तो किसने उद्घाटन किया होगा, कौन है भाई केरल के सीएम? जल्दी से बताएंगे आप लोग कमेंट में कि केरल के सीएम कौन है, फटाफट बताएंगे कौन है। पिनराई विजयन, उनके द्वारा 25 जनवरी 2020 को जो है इसका उद्घाटन किया गया। ठीक है, चलिए इतना इंपॉर्टेंट याद रखें, इतना इंपॉर्टेंट काफ़ी है आप लोगों के लिए। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 18, सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने में प्रयुक्त मुख्य तत्व कौन सा है? देखिए सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है, आपको पता होगा सोलर सेल की बात की जा रही है, तो उसमें मुख्य क्या है, कौन सा तत्व मुख्य है? तांबा, कार्बन, सल्फर या सिलिकॉन? चलिए फटाफट आंसर देंगे। जी हाँ, चंदा कानून जी बिल्कुल, उड़ीसा के मुख्यमंत्री कौन है? नवीन पटनायक। लेकिन पूछा किससे गया था आपका? केरल का पूछा गया था। ठीक है, केरल के कौन है? पिनराई विजयन। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर 18, पी विजयन याद रखें। तो क्वेश्चन नंबर 18 में पूछा गया है सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने बदलने में जो प्रयुक्त मुख्य तत्व कौन है, आप कौन सा है? तो वो है आपका सिलिकॉन। कौन सा है भाई? सिलिकॉन है। ठीक है, सिलिकॉन का एटॉमिक नंबर क्या होगा आपका? जो एटॉमिक नंबर होता है आपका, परमाणु जो संख्या होगी तो कितनी होगी सिलिकॉन की? एस आई इसका जो है सिंबल है सिलिकॉन का आपका। चलिए बफरिंग हो रही है, इट्स माई डीप कह रहे हैं, एक बार रिफ्रेश कर लें, यहाँ से सब कुछ ठीक चल रहा है। एक फ़ोन में मैं आपकी चैट देख रहा हूँ, बिल्कुल अच्छे से चल रही है क्लास। ठीक है, एक बार रिफ्रेश कर लें आप, हो सकता है इंटरनेट का इशू आपके फ़ोन में। तो भाई यहाँ पर हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? सिलिकॉन इसका राइट आंसर हो जाएगा 14 इसका जो है एटॉमिक नंबर आपका होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे हम, क्वेश्चन नंबर 19 आपके सामने है। चलिए 19 का उत्तर देंगे आप लोग, सही सही आंसर हमारा क्या होगा? बफरिंग नहीं हो रहा होगा भाई मेरे हिसाब से, क्योंकि यहाँ से सब कुछ ठीक चल रहा है। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, एक बार रिफ्रेश कर लें अपनी क्लास को, इंटरनेट को बंद करके चालू कर लें, फिर आ जाएगा आपके सामने सब कुछ। चलिए 19 का उत्तर देंगे अब आप लोग सभी लोग, सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा। चलिए 19 में कहा जा रहा है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने भाई पुर्तगालियों को हराया था एक युद्ध में, किस युद्ध में हराया था? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने पुर्तगालियों को हराया था, किस युद्ध में हराया था? बक्सर का युद्ध, सुवाली का युद्ध, प्लासी का युद्ध या चमकौर का युद्ध? क्या हो जाएगा राइट आंसर? क्वेश्चन नंबर 19 आपके सामने है। भाई राइट आंसर आप लोगों का आ रहा है कि कई सारे लोग बी कह रहे हैं यहाँ पर, तो भाई बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। सुवाली का युद्ध बिल्कुल सही आंसर हमारा हो जाएगा। ठीक है, सुवाली के युद्ध में क्या होता है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने पुर्तगालियों को हराया था। ठीक है, 1612 में आपका होता है ये सुवाली, सूरत में है। ठीक है, सूरत शहर के पास एक गांव है सुवाली, उसके तट पर आपका 29 से 30 नवंबर 2000, वो माफ कीजिएगा 1612 को आपका युद्ध होता है, सुवाली का युद्ध, याद रखना है आपको। ठीक है, चलिए किस किस के मध्य होता है? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और पुर्तगालियों के मध्य। क्वेश्चन नंबर 20, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? चार बैंक एक साइड दिए गए, चार उनके जो है स्थापना जो है ईयर दिया गया है। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया अभी कौन सा सुमेलित नहीं है, कौन सा एक गलत है, इनमें से एक गलत दे दिया गया है, उसकी स्थापना जो है किसी और ईयर में हुई होगी, तो वो आपको फाइंड करना है। यहाँ पर सबसे पहले पीएनबी दिया गया है, भाई पीएनबी की स्थापना कब होती है सबका पता होना चाहिए आपको। तो देखिए पीएनबी की स्थापना आपकी कब होती है, पीएनबी की अठारह चौरानवे बिल्कुल इसी हो जाएगा, ये तो यहाँ पर तो कोई डाउट ही नहीं है। भाई बात करें एसबीआई के बारे में तो पता ही होगा, एसबीआई में क्या होता है, इंपीरियल बैंक का नाम जो है बदल कर क्या हो जाता है एसबीआई, कब 1955 में, तो बिल्कुल सही है, एक जुलाई 1955। देन यूको बैंक की बात करें तो भाई उन्नीस सौ पचासी में नहीं, उन्नीस सौ में इसकी स्थापना होती है, ठीक है भाई। कब होती है? 1943 में होती है, 6 जनवरी 1943 को यूको बैंक की स्थापना होती है। तो हमने यहाँ पर फाइंड कर लिया भाई, गलत ही है। केनरा बैंक 1906 बिल्कुल सही हो जाएगा। तो ऑप्शन जो सी दिया गया हमारे क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है भाई, यूको बैंक। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है और ऑप्शन आपके सामने ये रहे। इसरो निम्न में से किसके अंतर्गत आता है ये पूछा जा रहा है भाई। ISRO come under which of following, यानी कि भाई किसके अंतर्गत आता है? Defence minister, ministry of defence या मानव संसाधन विकास मंत्रालय, प्रधानमंत्री कार्यालय यानी कि पीएमओ, इसके अलावा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर यानी कि गृह मंत्रालय। क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर? जल्दी से उत्तर देंगे। क्वेश्चन नंबर 21 आपके सामने है। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 का आंसर दीजिए। चलिए यूपी पुलिस पूछ फॉर्म कब आएगा, अभी मुझे इसका कोई आइडिया नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 का उत्तर देना है आप लोगों को। 21 का हमारा राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? पूछा गया इसरो किसके अंतर्गत आता है, आंसर क्या आ रहा है आप लोगों का यहाँ पर? चलिए 21 का आंसर कई सारे लोग ए दे रहे हैं, अभी बिल्कुल गलत हो जाएगा ए, और बी भी गलत हो जाएगा। इसका राइट आंसर हमारा होगा प्रधानमंत्री कार्यालय के अंतर्गत आता है भाई, पीएम जो पीएमओ ऑफिस है आपकी उसके अंतर्गत आता है, ठीक है, प्रधानमंत्री कार्यालय के अंतर्गत आता है। तो याद रखेंगे इस चीज़ को, इसरो आपका जो है प्रधानमंत्री कार्यालय जो है उसके अंतर्गत आता है, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। सी ऑप्शन हमारे यहाँ पर सही हो जाएगा, पीएमओ के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, गुलामगिरी पुस्तक के लेखक पूछे जा रहे हैं आपसे भाई। क्वेश्चन नंबर 22 है, गुलामगिरी पुस्तक के लेखक अठारह सौ तिहत्तर की आपकी पुस्तक है और अठारह सौ तिहत्तर में ही एक समाज की स्थापना की गई थी, इसके जो ऑथर हैं उनके द्वारा। तो जल्दी से आंसर बताएंगे आप लोग। क्वेश्चन नंबर आपका 22 राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? 22 का राइट आंसर आप लोगों को देना है, सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर 22 आपके सामने है। गुलामगिरी पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? तो ये लिखी गई थी ज्योतिबा फूले के द्वारा, अठारह सौ तिहत्तर की पुस्तक है। और सत्यशोधक समाज की स्थापना भी इनके द्वारा की जाती है। किसकी? सत्यशोधक समाज, याद रखेंगे इस चीज को, सत्यशोधक समाज की स्थापना की जाती है ज्योतिबा फूले जी के द्वारा। अगला क्वेश्चन आपके सामने, आंसर देंगे सभी लोग। चलिए क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 23, इसका आंसर आप लोगों को देना है। निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान का लोक नृत्य नहीं है? चार ऑप्शन आपके सामने है, राजस्थान का जो नहीं है वो हमको फाइंड करना है यहाँ पर। चलिए फटाफट आंसर देंगे क्वेश्चन नंबर 23 का। और भाई जितने भी लोग जुड़े हैं अभी वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक के बटन को दबाएंगे सभी। चलिए तो 23 में कहा जा रहा है राजस्थान का लोक नृत्य इनमें से कौन सा नहीं है ये पूछा जा रहा है। तो भाई फुगड़ी जो नृत्य दिया गया है, ठीक है, ये राजस्थान का नहीं है, तो फिर कहाँ का है? ये राजस्थान का नहीं है तो ये महाराष्ट्र एंड गोवा का है। कहाँ का है? महाराष्ट्र एंड गोवा के जो है आपका होता है, महाराष्ट्र एंड गोवा में। तो इसका राइट आंसर हमारा ऑप्शन डी हो जाएगा। इसके अलावा घूमर नृत्य, चरी नृत्य और कच्ची घोड़ी नृत्य जो है राजस्थान के फोल्क डांस है ये सभी। तो ऑप्शन डी हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है भाई। ऑप्शन जो डी दिया गया है इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर है। जितने भी लोगों ने डी दिया है उनका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, चोल राजवंश की स्थापना किसके द्वारा की गई थी पूछा जा रहा है। चोल डायनेस्टी की बात की जा रही है, फटाफट आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर 24 का राइट आंसर हमारा क्या होगा? चोल डायनेस्टी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी ये पूछा जा रहा है। चार ऑप्शन आपके सामने है।
चोल जो राजवंश है भाई, इसकी स्थापना किसके द्वारा की की जाती है? चलिए कब तक चलेगी क्लास? तो फोर्टी क्वेश्चन हो जाएंगे हमारे कंप्लीट संजू बाबा जी, उसके बाद क्लास आपकी हो जाएगी ओवर। चलिए तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का राइट आंसर आपको यहाँ पर देना है। ट्वेंटी फोर में आपको कहा जा रहा है कि चोल वंश जो है, चोल राजवंश की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो विजयालय के द्वारा जो है की जाती है, जो कि ऑप्शन बी पर दिया गया। कई सारे लोगों का आंसर आ रहा है यहाँ पर बी, तो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चोल राजवंश की स्थापना कब की गई थी भाई, किसके द्वारा की गई थी? तो विजयालय के द्वारा जो है की गई थी। याद रखना है, विजयालय के द्वारा जो स्थापना की जाती है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। कई सारे लोगों ने बी आंसर यहाँ पर दे दिया। तंजावुर और इसके अलावा उरैयर है, कई सारी इनकी राजधानी रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव की ओर, और ऑप्शन आपके ये रहे। फटाफट आंसर देंगे सभी लोग। चलिए जितने भी लोग जुड़े हैं सभी लोग आंसर देंगे। क्या होगा right answer? Mukesh ji, Nitin, Nitin Singh, Diksha, S K, Roshan Haldar and Priya Sharma, Shravan Kumar, Neha Kumari, Prince, Abhishek Rajput, Hansraj, Shivam, Shivam ji and Smideep, Reema, Rajiv, सभी लोग आंसर देंगे। निशा बाथम। चलिए क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर? क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी फाइव का आंसर आप लोगों को देना है। देखिए राइट आंसर हमारा क्या होगा? ऑप्शन सी हो जाएगा। देखिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा। देखिए काली मिट्टी होती है, काली मिट्टी जो क्या होती है आपकी कपास की खेती जो होती है, कॉटन की जो कॉटन की जो आपकी क्रॉप होती है वही इस खेती के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है कौन सी? काली मिट्टी। ठीक है, महाराष्ट्र गुजरात में काफ़ी मात्रा में होती है ये कपास, तो ऑप्शन सी हमारे यहाँ पर सही हो जाएगा। तो इसको रेगोर मिट्टी भी कहा जाता है, ब्लैक सॉइल को क्या कहा जाता है आपका? रेगोर मिट्टी भी कहा जाता है। काफ़ी उपजाऊ होती है, इसमें चूना का परसेंटेज जो होता है अधिक होता है, चूना का जो परसेंटेज होता है इस मिट्टी में, काली मिट्टी में अधिक होता है। इसको रेगोर मिट्टी के नाम से भी हम जानते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स आप लोगों के सामने आंसर देंगे सभी लोग। चलिए सभी लोग उत्तर देंगे इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा। और सभी को इसकी पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी इस क्लास की, तो आपको सर्च करना है भाई टेलीग्राम पर जुड़कर जीके पीडीएफ टेन आपको सर्च करना है, टेलीग्राम पर आप लोग जुड़ जाइए, वहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। चंद्रयान टू मिशन का नेतृत्व किन दो महिला वैज्ञानिकों के द्वारा किया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है यहाँ से। चलिए जी हाँ अभिषेक जी, काली मिट्टी का दूसरा नाम जो है रेगुर मिट्टी होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का उत्तर देंगे आप लोग। तो भाई ट्वेंटी सिक्स में कहा जा रहा है चंद्रयान टू मिशन का नेतृत्व किन दो महिला वैज्ञानिकों द्वारा किया गया था? तो ऑप्शन जो ए पर दी गई है मुथैया वनिता और ऋतु कर्दिल, ये दोनों जो है महिला वैज्ञानिक जो है उसमें शामिल थी उसके नेतृत्व में। तो ऑप्शन हमारा ए यहाँ पर सही हो जाएगा। याद रखेंगे ऐसी चीज़ें एग्जाम बन जाती, क्वेश्चन पहले भी डिस्कस कर चुके हैं इसके बारे में हम, फिर से जो मैंने ऐड किया है क्वेश्चन क्योंकि इंपॉर्टेंट है। कब लॉन्च किया जाता है भाई भारत का जो चंद्रयान टू है, कब इसको लॉन्च किया जाता है? बाईस जुलाई दो हज़ार उन्नीस को इसको लॉन्च जो है सफलतापूर्वक किया जाता है। ठीक है, चंद्रयान टू को बाईस जुलाई दो हज़ार उन्नीस को लॉन्च किया जाता है। इसमें जो है नेतृत्व में दो महिलाएं थी, कौन कौन सी? मुथैया वनिता और ऋतु कर्दिल। ठीक है, ये चीज़ आपको यहाँ पर याद रखनी है। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की ओर। ट्वेंटी सेवन का आंसर देंगे सभी लोग। ट्वेंटी सेवन का हमारा राइट आंसर क्या होगा? एक पुस्तक पूछी जा रही है, the best thing about you is you पुस्तक के लेखक पूछे जा रहे हैं। The best thing about You is you किसके द्वारा लिखी गई है? वो brought the book the best thing about you is you. क्या हो जाएगा राइट आंसर? फटाफट आंसर देंगे सभी लोग। और भाई वीडियो को लाइक जितने भी लोगों ने नहीं किया तो लाइक के बटन को जरूर दबाएं आप लोग। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 27 का हमारा राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? 27 में पूछा गया बुक के बारे में, तो इसके लेखक कौन है भाई? ऑथर है इसके अनुपम खेर, जो कि ऑप्शन सी पर आपका दिया गया है। ऑथर एंड जो है अभिनेता अनुपम खेर, इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर। जी हाँ ठीक है, सी जितने भी लोग दे रहे हैं उनका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा भाई। सी जितने भी लोग दे रहे हैं उनका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन नंबर 28 में कहा गया कौन सा संविधान संशोधन था भाई, इसके द्वारा इसके बाद जो है मतदान की जो आयु है 21 वर्ष से घटकर 50 वर्ष कर दी गई थी, ये आपसे पूछा जा रहा है। चलिए Sunil Kumar ji very good evening, answer देंगे सभी लोग इस क्वेश्चन का राइट आंसर हमारा क्या होगा और कब हुआ था आपका ये संशोधन, ये भी आपको पता होना चाहिए कब हुआ था, किस संशोधन अधिनियम के से जो है मतदान की आयु आपकी 21 से 18 वर्ष कर दी गई थी। तो सही उत्तर हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा आपका इकसठवां संशोधन हुआ था। ठीक है, कौन सा डी ऑप्शन आ रहा है कई सारे लोगों का यहाँ पर, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा डी, इकसठवां संविधान संशोधन, इसके द्वारा जो क्या होता है 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी। ठीक है, 1988 में आपका ये बनता है आपका और, और 1989 में ये आपका पारित होता है, यानी कि 1989 से पहले अगर आप लोगों को वोट देना होता है तो क्या करना पड़ता था भाई, 21 वर्ष की आयु कंप्लीट करनी होती थी, लेकिन अब क्या है 18 वर्ष की आयु जो है पूर्ण करने के बाद वोट देने का अधिकार, मतदान का अधिकार जो है मिल जाता है इकसठवें संविधान संशोधन के द्वारा। ठीक है, 1989 में। चलिए अगले क्वेश्चन को बढ़ेंगे हम। क्वेश्चन नंबर 29 आपके सामने, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर देंगे आप लोग। बहुत सिंपल क्वेश्चन है कि बैंकिंग जगत में प्रयुक्त केवाईसी का पूर्ण रूप क्या है। केवाईसी फुल फॉर्म पूछा गया भाई, बैंकिंग जगत में ये पूछा जा रहा है आपसे, सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 29 आपके सामने है, पूछा गया है बैंकिंग जगत में केवाईसी का पूर्ण रूप क्या है। तो भाई इसका फुल फॉर्म होता है, जब भी आप लोग बैंक बैंक में गए हो, बैंक में या फिर कोई जो है ऑनलाइन आप कुछ ऑनलाइन ऐसे आप मान लीजिए पेटीएम का अकाउंट बना रहे कुछ बना रहे तो केवाईसी के ऑप्शन आता है बार बार आपके सामने। तो क्या होता है वो, नो योर कस्टमर. क्या होता है बैंकिंग जगत में जो है केवाईसी का फुल फॉर्म होता है नो योर कस्टमर. तो यहाँ पर हमारा जो ऑप्शन डी दिया गया, कई सारे लोगों का डी आ गया, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका option D, know your customer होता है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट आंसर देंगे। यहाँ पर पूछा गया भारतीय रुपए का जो नोट है भाई इस पर कितनी भाषाओं में नोट के मूल्य का उल्लेख होता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर थर्टी आपके सामने है, भारतीय नोट जो रुपए के जो नोट हैं इस पर कितनी भाषाओं में नोट के मूल्य का उल्लेख होता है, ये आपको बताना है। जल्दी से आंसर बताएंगे सभी लोग। क्वेश्चन नंबर आपको यहाँ पर थर्टी। देखिए दो तरीके से क्वेश्चन बन सकता है, एक तो ये पूछा जा सकता है भाई कितनी भाषाएं इस पर होती हैं, कितनी भाषाएं होती हैं। एक क्वेश्चन ये बन सकता है कि नोट जो है, नोट का जो मूल्य होता है, जैसे कि 500 का नोट है तो 500 रुपये कितनी भाषाओं में लिखा होगा, एक क्वेश्चन बनता है। तो भाई जो नोट का मूल्य है, जो नोट का मूल्य है इसका उल्लेख होता है कितनी, 15 भाषाओं में। कितनी में, पंद्रह भाषा में होता है, लेकिन टोटल लैंग्वेज की बात की जाए तो राइट आंसर होगा हमारा सत्रह। ठीक है, सत्रह लैंग्वेज टोटल होती हैं इस पर। हिंदी इंग्लिश को अगर हम काउंट ना करें तो पंद्रह भाषाओं में लिखा रहता है नोट पर जो है उसका मूल्य। जैसे कि देखो फॉर एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर पंद्रह लैंग्वेज में उसका जो है मूल्य लिखा हुआ है। ठीक है, दस दस रुपए का जो नोट है इस यहाँ पर आपका पंद्रह भाषाओं में लिखा हुआ है, प्लस हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज और होती हैं इस पर। उसकी अगर हम बात करें तो टोटल सत्रह लैंग्वेज नोट पर होती हैं, लेकिन नोट का मूल्य पंद्रह लैंग्वेज में लिखा रहता है। क्लियर है ये चीज? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की ओर बढ़ते हैं। चलिए थर्टी वन का उत्तर देंगे आप लोग, थर्टी वन का उत्तर देंगे सभी लोग। पुस्तक मगधनामा के लेखक पूछे जा रहे हैं भैया आपसे, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पुस्तक मगधनामा के लेखक कौन है? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, जल्दी से उत्तर देंगे सभी लोग। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, मगधनामा के लेखक कौन है ये पूछा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर आपका थर्टी वन है, यहाँ पर सही आंसर हमारा क्या होगा? तो भाई मगध मगधनामा के लेखक कौन है? चलिए थर्टी वन का राइट आंसर हमारा ऑप्शन सी हो जाएगा, कुमार निर्मलेंदु। इसका राइट आंसर हमारा यहाँ पर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन सी पर दिया गया है। कुमार निर्मलेंदु के द्वारा जो है लिखी गई पुस्तक है ये, और इसका विमोचन जो है बिहार के राज्यपाल कौन है? फागू चौहान, इनके द्वारा जो है किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? कुमार निर्मलेंदु। ठीक है, उन्नीस जनवरी 2020 को बिहार के जो गवर्नर हैं फागू चौहान, उनके द्वारा जो है मगधनामा का विमोचन होता है। आगे बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर, जो कि मगध से, मगध की हिस्ट्री से रिलेटेड पुस्तक है आपकी। थर्टी टू में कहा जा रहा है आपसे यहाँ पर कि आठ डिग्री चैनल निम्नलिखित में से किसको पृथक करता है? एट डिग्री चैनल जो है किसको अलग करता है, ये पूछा जा रहा है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू के अंदर। सभी लोग आंसर देंगे बराबर। थर्टी टू का राइट आंसर हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा? थर्टी टू का हमारा राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, जल्दी से उत्तर बताएंगे। पूछा गया है आठ डिग्री चैनल जो है किसको अलग करने का काम करता है। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, तो सही आंसर हमारे यहाँ पर हो जाएगा लक्षद्वीप को मालदीव से। ठीक है, किसको? लक्षद्वीप को मालदीव से अलग करने का काम करता है आठ डिग्री चैनल। ठीक है भाई, आठ डिग्री चैनल क्या करता है? लक्षद्वीप को मालदीव से अलग करने का काम करता है। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका थर्टी थ्री का आंसर देना है आप लोगों को। थर्टी थ्री का हमारा आंसर क्या हो जाएगा? थर्टी थ्री में क्या कहा जा रहा है? भारतीय पारिस्थितिकी का जनक किसे माना जाता है? पहले भी आपको बता चुका हूं इसके बारे में अच्छे से, तो मुझे उम्मीद है आप, आप लोग आंसर दे देंगे इसका। भारतीय पारिस्थितिकी का जनक किसे माना जाता है, डिस्कस कर चुके हैं इसके बारे में अच्छे से, ट्रिक के थ्रू भी मैंने आपको याद कराया था ये। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? किसको माना जाता है फादर ऑफ इंडियन इकोलॉजी? सही उत्तर क्या हो जाएगा? थर्टी थ्री का हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन आपका जो दिया गया ए पर। देखिए सी आ रहा है, कई सारे लोगों का गलत हो जाएगा बिल्कुल। ऑप्शन जो है हमारा ए बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। ठीक है, जो ए ऑप्शन पर आपका दिया गया है रामदेव मिश्रा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। फादर ऑफ इंडियन इकोलॉजी का जो है इनको माना जाता है। ये चीज आपको याद रखनी है। तो यहाँ पर ऑप्शन जो ए दिया गया है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, पहले भी बताया था मैंने आपको इसके बारे में।
और परिस्थिति का जनक किसको कहा जाता है भाई? हम्बोल्ट को कहा जाता है। और जो इकोलॉजी वर्ड है आपका, परिस्थिति की जो शब्द है आपका, अर्नेस्ट हिकल के द्वारा ये दिया गया। ये तीन चीजें यहाँ पर आपको याद रखनी है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही है। अगला क्वेश्चन आपके सामने थर्टी फोर का आंसर आप लोग देंगे। थर्टी फोर में कहा गया पानी के नीचे ध्वनि को अगर मापना है भाई तो किस उपकरण के द्वारा हम इस किस उपकरण का उपयोग करेंगे? पानी के नीचे ध्वनि को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग करते हैं ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का आंसर आपको देना है। तो भाई थर्टी फोर का हमारा सही आंसर क्या होगा? फटाफट आंसर देंगे सभी लोग। चलिए सभी लोग आंसर देंगे। पूछा गया है पानी के नीचे ध्वनि को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है, तो वो है आपका हाइड्रोफोन। ठीक है, तो ऑप्शन हमारे यहाँ पर बी सही हो जाएगा। हाइड्रो का मतलब होता है आपका पानी ही। ठीक है, तो ऑप्शन हमारा जो बी दिया गया इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा भाई। बी जितने भी लोग दे रहे हैं उनका आंसर यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, अगले क्वेश्चन का आंसर देंगे सभी लोग। सही आंसर हमारा क्या होगा? तो यहाँ पर हो गया आपका थर्टी फाइव। चलिए डीडीटी की बात की जा रही है, DDT was invented by whom, किसके द्वारा जो है डीडीटी का आविष्कार किया गया था? क्या होगा राइट आंसर? डीडीटी की बात की जा रही है आपसे यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव आपके सामने है, डीडीटी का आविष्कार जो है किसके द्वारा किया गया था? तो भाई इसका आविष्कार किसके द्वारा किया गया ये पूछा जा रहा है। तो डीडीटी का आविष्कार करता है कौन? पॉल मुलर, जो कि ऑप्शन सी पर आपका दिया गया है। पॉल मुलर जो है डीडीटी के आविष्कारक हैं, याद रखना है इस चीज को आपको, पॉल मुलर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स आपके सामने, काफी सिंपल क्वेश्चन है। शहद के बारे में बात की जानी, कभी ना कभी आप लोगों ने शहद जरूर खाया होगा भाई। तो इसकी मिठास निम्नलिखित में से कौन सा जो है कार्बन शर्करा उत्तरदायी होता है उसके लिए? क्या हो जाएगा right answer question number thirty six? Thirty six का आंसर देंगे। शहद जो है आपका, इसकी मिठास के लिए कौन सा शर्करा जो है कार्बन की, कौन सी शुगर जिम्मेदार है, ये आपसे पूछा जा रहा है। थर्टी सिक्स का राइट आंसर देंगे। चलिए सभी लोग आंसर बताएंगे। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का उत्तर हमारा क्या हो जाएगा? थर्टी सिक्स का आंसर देंगे सभी लोग। जी हाँ, राइट आंसर आपका आ रहा है यहाँ पर, कई सारे लोगों का आंसर आ रहा है थर्टी सिक्स का। चलिए ऑप्शन बी कितने लोग दे रहे हैं यहाँ पर, उनका बिल्कुल सही हो जाएगा। फ्रैक्टोज इसका राइट आंसर हो जाएगा भाई। फ्रैक्टोज इसके अलावा अगर हम बात करें तो ये जो आपकी जो फल होते हैं, फ्रूट्स जो होते हैं, उनमें भी पाई जाती है, उनमें भी आपका जो है मीठे होने का जो कारण होता है, आपका जो फल मीठे होते हैं उनमें फ्रैक्टोज होता है ज़्यादातर फलों में, लेकिन हर एक फल में नहीं होता। जैसे कि हम बात करें भाई गन्ने, गन्ने में क्या होगा आपका, गन्ना में आपका सुक्रोज हो जाएगा। ठीक है, हर एक फल में नहीं होगा, सभी में नहीं होगा, लेकिन जो ज़्यादातर जो फल होते हैं आपके उनमें आपका फ्रक्टोज मौजूद होता है। शहद में भी मिठास का कारण फ्रक्टोज होता है, शहद में आपका ग्लूकोज भी होता है। चलिए न्यूमिज्माटिक्स के अध्ययन से संबंधित है भाई, किसके अध्ययन से संबंधित है? न्यूमिज्माटिक्स, न्यूमिज्माटिक्स के अध्ययन से संबंधित है। किसके अध्ययन से संबंधित है? न्यूमिज्माटिक्स। क्या होगा right answer? Numismatics is related to the study of, किसकी स्टडी संबंधित है आपसे पूछा जा रहा है, सभी लोग आंसर देंगे। चलिए चलिए।
चलिए वीरू सिंह, वीरू धाकड़ आप क्या पूछ रहे हैं समझ नहीं आया मुझे, फिर से बताइए। चलिए तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर है थर्टी सेवन, इसका राइट आंसर हमारा क्या होगा? आंसर आ रहा है आप लोगों कई सारे लोग ऑप्शन ए कह रहे हैं गलत हो जाएगा भाई, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए ऐसे रिलेट कर सकते हैं, मैंने आपको बताया था पहले भी कैसे रिलेट करेंगे इसको। देखिए न्यू मिजमाटिक्स, तो न्यू मिजमाटिक्स से न्यू जिम भी निकल रहा है आपका, न्यू मिजमाटिक्स न्यू जिम, ऐसे कह सकते हैं भाई। न्यू जिम अगर आपको जाना है तो क्या कर, क्या लगेंगे वहाँ पर, पैसे लगेंगे, यानी कि सिक्के लगेंगे आपके। ठीक है, इस तरीके से आप रिलेट कर सकते हैं, रिलेट करके आप लोग याद रख सकते हैं लंबे समय तक इसको। ठीक है, तो याद रखेंगे इस चीज़ को। न्यू मिजमाटिक्स से हम याद रखेंगे न्यू मिज, यहाँ पर न्यू जिम कर देंगे थोड़ा सा, तो इस तरीके से याद रखेंगे न्यू मिजमाटिक्स, ऐसे ही न्यू जिम, तो भाई क्या करेंगे उसके लिए कॉइन या सिक्के लगेंगे, उसके लिए पैसे लगेंगे आपके। चलिए फ्रक्टोज फल का होता है, जी हाँ वही तो मैंने बताया था आपको वीरू जी, फ्रक्टोज जो है फलों में होता है, इसका ये मतलब नहीं है कि आपका उसमें नहीं हो सकता शहद में, जी शहद में भी होता है, शहद में भी फ्रक्टोज आपको मिठास का कारण होता है। और जो फल होते हैं कई सारे, जैसे कि अमरूद है आपका, भाई मिठास का कारण क्या होगा, फ्रक्टोज होगा। कई सारे फलों में फ्रक्टोज जो है मिठास का कारण होता है, शहद में भी पाया जाता है। ठीक है, इसके साथ आपका ग्लूकोज भी पाया जाता है। चलिए question number thirty eight, Mount Blanc की बात की जा रही क्वेश्चन में कि भाई किस पर्वत श्रृंखला का सर्वोच्च शिखर है, ये पूछा जा रहा है आपसे। माउंट ब्लैंक निम्नलिखित में से किस पर्वत श्रृंखला का सर्वोच्च शिखर है? चार ऑप्शन आपके सामने है, फटाफट उत्तर देंगे सभी लोग। चलिए जी हाँ, लक्की जी हनी में भी होता है, ऐसी कोई ऐसा कोई वो नहीं है कि केवल आपका फलों में ही होगा, शहद में भी पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का राइट आंसर हमारा क्या होगा? थर्टी एट का राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई? यूरोप में है ये आपका माउंट ब्लैंक, आल्पस इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस पर्वत श्रृंखला में आपका आल्पस में, जैसा कि सी ऑप्शन कई सारे लोगों का यहाँ पर आंसर आ रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। और इसके बाद अभी पाँच बजे मेरी क्लास कहाँ पर होगी भाई? अनअकैडमी पर होगी, अगर आप चाहो तो उसमें जुड़ सकते हो। ठीक है, अनअकैडमी पर अगर आप लोग हो, नहीं हो तो इंस्टॉल कर लीजिए ऐप, और Rahul Solanki आप सर्च करोगे तो वहाँ पर मिल जाओगे, या फिर आप टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़ जाइए, वहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ मिलती रहेगी और नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे क्लासेस के। जीके पीडीएफ टेन आप लिखोगे टेलीग्राम पर तो आप लोग जुड़ पाओगे, जो लोग नहीं जुड़े हैं केवल वही। ठीक है, जीके पीडीएफ टेन सर्च करना है आपको टेलीग्राम पर। चलिए, तो गुर्दे के अध्ययन के लिए भाई किस शब्द का प्रयोग करते हैं हम, ये पूछा जा रहा है। तो आंसर आ रहा है कई सारे लोगों का ऑप्शन है नेफ्रोलॉजी, ये ऑप्शन हमारे यहाँ पर से हो जाएगा भाई नेफ्रोलॉजी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो गुर्दा आपका होता है भाई, इसकी अगर हम बात करें जो गुर्दा आपका होता है, ठीक है, तो जो वृक्क जो आपका होता है, किडनी जो होती है, नेफ्रोलॉजी में इसका अध्ययन करते हैं, और नेफ्रॉन इसकी जो है इकाई होती है। ठीक है, नेफ्रॉन जो है इसकी इकाई होती है, दस लाख से भी ज़्यादा नेफ्रॉन इसमें पाई जाती हैं आपके जो है किडनी में, या हम कहें वृक्क कहें इसको, रीनल कहें। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, मानव शरीर में ऐसा कौन सा अंग है, एकमात्र अंग है जो पुनर्जीवित हो सकता है भाई, ये पूछा जा रहा है आपसे। ठीक है, पुनर्जीवित हो सकता है, ये पूछा जा रहा है आपसे।
इस तरीके से आप टेलीग्राम पर जुड़ जाइए मेरे साथ, जो लोग नहीं जुड़े हैं जी के पी डी एफ टेन आप सर्च करोगे टेलीग्राम पर आप लोगों को मिल जाऊंगा मैं, तो वहाँ जाकर आप जुड़ सकते हो टेलीग्राम पर सभी लोग, जिससे आपको पीडीएफ वगैरह मिलती रहेंगी। और अभी पाँच बजे क्लास होगी, वहाँ पर भी आप लोग ज्वाइन कर पाओगे। चलिए तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी का हमारा सही आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, फोर्टी का सही आंसर हो जाएगा यकृत, ठीक है, जो ऑप्शन सी पर आपका दिया गया है, यकृत इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा। लीवर जो है भाई एकमात्र ऐसा अंग है हमारी बॉडी में, तो इसको फिर से जो है पुनर्जीवित कर सकता है, लेकिन इसको समय मिलना चाहिए। जैसे कि अल्कोहल जो लोग पीते हैं तो बुरी तरीके से लीवर डैमेज होता है, लेकिन हमको नहीं पता होता, इसमें दर्द नहीं होता इतने जल्दी जो है, तो दर्द नहीं होता, उस वजह से हमें पता नहीं चलता कि हम जो है अल्कोहल ड्रिंक करते रहते हैं, लेकिन जिसमें जो काफ़ी डैमेज इसको होता है, लगभग दो महीने लग जाते हैं। अगर आप एक दिन जो है ड्रिंक करते हो तो दो महीने इसको लग जाते हैं रिकवर करने में, पहले जैसे जो है होने में, किसको, लीवर को। तो ये एकमात्र ऐसा अंग है ये खुद को पुनर्जीवित कर सकता है, इसका ये मतलब नहीं है इसको डैमेज करते जाएं। तो भाई फोर्टी क्वेश्चन हमारे यहाँ पर कंप्लीट होते हैं, ठीक है। चालीस क्वेश्चन में से लगभग कितने आपके सही रहे, स्कोर अपना जरूर शेयर करिएगा सभी लोग। और डेली क्लास का टाइम है आपका पता ही होगा कितना है, शाम को चार बजे, यानी कि फोर पी एम डेली आपकी क्लास होती है। टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं आप लोग मेरे साथ, जी के पी डी एफ टेन आप सर्च करोगे टेलीग्राम पर आपका ग्रुप मिल जाएगा, वहां पर आप लोग जाकर जुड़ जाइए। इसकी पीडीएफ मिलती रहेगी क्लासेस की, इसके अलावा नोटिफिकेशन वगैरह मिलते रहेंगे। अभी पाँच बजे अनअकैडमी पर होगी मेरी एक क्लास, वहाँ पर हम स्पेशल जो है बायोलॉजी की क्लास है वो, उसको आपको ज्वाइन करना है तो आप कर सकते हैं अनअकैडमी पर जाकर शाम को पाँच बजे। तो टेलीग्राम पर जुड़ जाएंगे तो वहाँ आपको लिंक मिल जाएगी उस क्लास की भी। चलिए जी हाँ संजू बाबा जी Current Affairs भी कर देंगे, कर, करवा लेंगे बिल्कुल। अभी Current Affairs का एक मैराथन सेशन भी हुआ था मेरा, वो भी आप देख सकते हैं, उसकी पीडीएफ भी मिल जाएगी आपको। चलिए बिल्कुल आप लोग बता दीजिए, टेलीग्राम पर बता दीजिए, बाकी जो चीज़ें हैं आपको कौन कौन से टॉपिक जो है आपके नहीं रहे हैं तो उनको भी हम करंट कर लेंगे, जो क्लियर कर लेंगे। चलिए सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। क्लास की टाइमिंग मैं आपको बता दूंगा, यूट्यूब पर डेली शाम को चार बजे आपसे मुलाकात होती है मेरी, डेली शाम को चार बजे। वीडियो को लाइक जरूर करेंगे सभी लोग, जितने भी लोग जुड़े हैं तो लाइक करके जाएँ सभी लोग। और अभी इसके जो है कुछ देर बाद पाँच बजे जो है अनअकैडमी पर क्लास होगी बायोलॉजी की, उसमें भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं कल शाम को चार बजे। वीडियो लाइक जरूर करिएगा सभी लोग, लाइक के बाद शेयर भी कर सकते हैं दोस्तों के साथ।